Drama के स्टार्ट में हम हमारी हीरोइन जिया को देखते हैं जो कि आईवीएफ के थ्रू प्रेग्नेंट होना चाहती थी। वो पास का सीन याद करती हैं। जिया का जो बॉयफ्रेंड होता है वो कोमा में था और यहाँ पर उसके बॉयफ्रेंड की मॉम उस पर गुस्सा कर रही होती है कि मेरे बेटे की तुमने क्या हालत कर दी है, देखो मेरे बेटे को कहीं से भी वो ठीक लग रहा है क्या, अब तुम्हें ही मेरी फैमिली को आगे ले जाना होगा क्योंकि मेरे बेटे की सभी प्रॉपर्टी मैं किसको दूंगी। बॉयफ्रेंड की मॉम उस पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा कर रही होती है और कहती है कि मुझे बेबी चाहिए और तुम्हें बेबी देना होगा। जो सुन के जिया तो हैरान हो जाती है और कहती है कि आप ये क्या कह रहे हैं, लेकिन फिर अपने बॉयफ्रेंड की कंडीशन देखकर मान जाती है। प्रेजेंट में इधर हम एक लीजा नाम की लड़की को देखते हैं। वो भी आईवीएफ के थ्रू हमारे हीरो चैन के बच्चे से प्रेग्नेंट होना चाहती थी, लेकिन यहाँ पर आकर एक नर्स उसे बताती है कि चैन का स्पर्म तो जिया के रूम में भेज दिया गया है, जो जानकर वो हैरान हो जाती है और जिया के रूम की तरफ जाने लगती है, लेकिन तब तक जिया का ऑपरेशन हो चुका था। देन कुछ मंथ्स बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर जिया के पास एक क्यूट सी प्यारी सी बच्ची होती है और वो उसके साथ काफ़ी खुश थी। तभी उसके बॉयफ्रेंड की मॉम आके कहती है कि ये मेरे बेटे का बच्चा नहीं है और उसे रिपोर्ट दिखाती है कि तुम्हारा किसी और के साथ चक्कर चल रहा है क्या, कौन है वो आदमी जिसका ये लड़का है, मैं इसी फैमिली में तुम्हें नहीं रहने दूंगी। जिया तो रिपोर्ट देख के हैरान हो जाती है और कहने लगती है कि ऐसा नहीं हो सकता, मेरा कहीं भी कोई चक्कर नहीं चल रहा है। लेकिन बॉयफ्रेंड की मॉम तो सुनती ही नहीं है और कहती है कि निकल जाओ मेरे घर से, और वो जिया को अपनी बेटी के साथ बारिश में ही निकाल देती है। लेकिन जिया अपनी बेटी को देख के कहने लगती है कि तुम्हारा डैड कौन है इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन तुम्हारी माँ मैं ही हूँ और मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगी। जिसके बाद पाँच साल बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर जिया अपनी बेटी रूही के साथ इंटरव्यू देने के लिए आती है और वो रूही से कहती कि मुझे इंटरव्यू के लिए जाना है तो तुम यहीं पर मेरा वेट करना, और वो रूही को वहाँ पर बिठा कर चली जाती है। तभी यहाँ पर चैन आता है लीजा के साथ और वो यहाँ पर आकर रूही को देखने लगता है, जो देखकर लीजा कहती है कि अगर मेरा बच्चा होता तो इतना ही बड़ा होता, अगर मेरा मिसकैरेज ना हुआ होता। जो सुनकर चैन उसे घूरने लगता है तो लीजा कहती है कि मुझे माफ़ कर दो, मैं ये बात दोबारा नहीं करूँगी। एक्चुअल में चैन को लीजा बिल्कुल भी पसंद नहीं थी, लेकिन लीजा छः सालों से बिना मतलब उसके पीछे पड़ी हुई थी। अब ये दोनों ही लिफ्ट के पास आ गए थे जहाँ पर जिया भी होती है। लीजा कहने लगती है कि ग्रैंडमा चाहती है कि हम दोनों शादी कर लें, जो सुन के चैन कहता है कि शादी और तुमसे कभी भी नहीं। लीजा पूछती है लेकिन क्यों? वो कहता है क्योंकि मुझे तुम्हारी शक्ल भी देखना पसंद नहीं है। जिया के साथ चैन भी लिफ्ट के अंदर आ जाता है। लीजा कहने लगती है मुझे माफ़ कर दो, मैं दोबारा से प्रेगनेंसी के बाद कभी नहीं करूँगी। चैन उससे कहता है कि मेरे पीछे मत आना, जो देख के जिया सोचती है कि कितना बेकार लड़का है, पता नहीं ये लड़की ऐसे लड़के के पीछे क्यों पड़ी है। और जिया को तो चैन पर काफ़ी गुस्सा आने लगा था, इवन वो उसे गालियाँ भी देने लगी थी। चैन कहता है कि मैंने सुन लिया है। वो कहती है कि तो क्या हुआ? वो कहता है कि मुझसे माफ़ी मांगो। वो कहती है कि तुम कितने गंदे आदमी हो ना, तुम्हारी गर्लफ्रेंड प्रेग्नेंट थी और अब तुम उसे शादी करने के लिए मना कर रहे हो, तुम्हें पता भी है प्रेगनेंसी टाइम कितना डिफिकल्ट होता है, कितनी मेडिकल प्रॉब्लम्स होती है। चैन कहता है कि लगता है तुम भी प्रेग्नेंट हुई थी। वो कहती है कि ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन ये सभी को पता होता है। जो सुनकर चैन कहता है कि अच्छा हो तुमने मुझे बता दिया, वरना ये सभी बातें तो मुझे पता ही नहीं चलती। जिया कहती है कि कोई बात नहीं, लेकिन चैन तो उसे पकड़ लेता है और कहता है कि जल्दी से मुझे सॉरी बोलो। जिया कहती है कि क्या सॉरी बोलूँ, और उसे प्राइवेट पार्ट पर हिट कर देती है।
जिया तो उसकी कुटाई करके वहाँ से चली जाती है। तभी यहाँ पर चैन का असिस्टेंट आता है, जिसको देख के चैन कहता है कि जल्दी से उस लड़की को पकड़ो, मुझे वो चाहिए। इधर जिया बाहर आकर रूही को बताती है कि मुझे जॉब मिल गई है, जो सुनकर रूही खुश हो जाती है और कहती है कि अब आप मेरे लिए न्यू डेट लाएंगी ना। जिया कहती है कि नहीं तो। देन चैन और उसका असिस्टेंट बाहर आते हैं, लेकिन तब तक जिया जा चुकी थी। असिस्टेंट कहता है कि हमारे पास एड्रेस होगा ही उसका। चैन कहता है कि कल उस लड़की को मेरे कैबिन में भेजना, मुझे उससे बात करनी है। ये सब लीजा भी देख रही होती है। नेक्स्ट डे जब जिया ऑफिस आती है तो असिस्टेंट आकर कहता है कि तुम्हें बॉस बुला रहे हैं, जो सुन के जिया कहती है कि क्या मुझे, लेकिन आज तो मेरा पहला दिन है। जिया को लगता है कि कहीं उसने कोई गलती तो नहीं कर दी, लेकिन वो कभी प्रेसिडेंट से तो मिली ही नहीं थी। असिस्टेंट जिया को बॉस के कैबिन में लाता है और कहता है कि तुम यहीं पर वेट करो। वेट करते हुए जिया यहाँ पर एक मैगजीन देखती है जिसमें कि चैन का फोटो होता है। जिया समझ जाती है कि यही कंपनी का प्रेसिडेंट है। वो सोचती है कि अब तो गई मेरी जॉब काम से, सोचती है कि यहाँ से निकल जाना ही बेटर होगा और वहाँ से भागने लगती है। लेकिन तभी उसे फील होता है कि कोई आ रहा है तो वो जाकर छुप जाती है। यहाँ पर लीजा आई होती है जो कि एक कॉफ़ी लेके आई थी और वो किसी को कॉल करके कहती है कि मैंने कॉफ़ी में वो मेडिसिन मिला दी है। तभी यहाँ पर चैन आ जाता है और लीजा से पूछने लगता है कि तुम यहाँ पर क्यों आई हो। लीजा कहती है कि वो मैं तुम्हारे लिए कॉफ़ी लेके आई थी। लेकिन चैन को तो लीजा को देख के ही गुस्सा आता है। वो जल्दी से अपने असिस्टेंट को बुलाता है और कहता है कि इसे यहाँ से बाहर निकालो। लीजा चिल्लाती रहती है लेकिन चैन नहीं सुनता। तभी यहाँ से जिया भी भागने वाली होती है लेकिन चैन उसको देख लेता है और कहता है कि तुम आ गई। जिया तो बहुत ही प्यार से उससे बातें कर रही थी और कहती है कि मैं आपसे पहली बार मिली हूँ ना। चैन कहता है कि क्या तुम श्योर हो कि तुम मुझसे पहली बार मिली हो। जिया कहती है कि हाँ ऑफ कोर्स, आप जैसे हैंडसम मैन को मैं कैसे भूल सकती हूँ। तभी चैन कॉफ़ी पीने वाला था। जिया उसको कहती है कि ये मत पियो, जो सुन के चैन कहता है कि कहीं तुमने इसमें पॉइजन तो नहीं मिला दिया ना, चलो मुझे पी के बताओ। लेकिन तभी कॉफ़ी में जो मेडिसिन डली थी उसकी फ्रेगनेंस से दोनों को चक्कर आने लगते हैं और चैन जिया के क्लोज आ जाता है और किस करने ही वाला होता है, लेकिन तभी दोनों दूर हो जाते हैं। बाद में फिर से चैन जिया को किस कर रहा होता है और ये लोग रोमांटिक होने लगते हैं। जिसके बाद यहाँ पर चैन की ग्रैंडमा आती है जो कि ये नज़ारा देखकर खुश हो गई थी और कहती है कि माफ़ करना, मुझे पता नहीं था कि यहाँ ये देखने को मिलेगा। दोनों ही अपने कपड़े पहनने लगते हैं। चैन कहता है कि क्या ये तुम्हारा फर्स्ट टाइम था, जो सुनकर जिया सोचती है कि मेरी ऑलरेडी बेटी है लेकिन वो आईवीएफ से हुई है तो ये मेरा फर्स्ट टाइम ही था। लेकिन वो चैन से कुछ नहीं कहती। चैन कहने लगता है कि मैं तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी लूँगा, लेकिन वो कहती है कि मुझे लगता है कि आपको अपनी गर्लफ्रेंड से पूछना चाहिए। वो कहता है कि मेरी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है, जो सुन के जिया को तो गुस्सा आने लगता है कि ये कितना बड़ा कमीना है और उस पर गुस्सा करके वहाँ से चली जाती है। चैन सोचता है कि इसने फिर से मुझ पर गुस्सा किया। बाद में ग्रैंडमा आके उससे कहती है कि तुम्हें उस लड़की की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी, उससे शादी कर लो, मैं रिश्ता लेके चली जाती हूँ, उस लड़की का नंबर दे दो मुझे। जो सुनकर चैन कहता है कि आप रहने दो, मैं ही उस लड़की से शादी के लिए पूछ लूँगा। लेकिन ग्रैंडमा को तो किसी भी हाल में चैन की शादी करवाना था, क्योंकि चैन हर टाइम सभी लड़कियों को रिजेक्ट करता रहता है, इसीलिए लोगों को लगता है कि चैन को लड़के पसंद है। नेक्स्ट दिन में जिया ऑफिस से घर जा रही थी, तभी चैन उसको बुलाता है। जिया इग्नोर कर रही थी, लेकिन चैन ने कार का डोर ही ओपन कर दिया था, जो देख के कुछ लड़कियां बातें करने लगती हैं तो जिया जल्दी से कार में आ जाती है।
और कहती है कि आपको क्या लगता है कि आप प्रेसिडेंट है तो कुछ भी करोगे, सभी लोग क्या सोचेंगे। जो सुनकर चैन कहता है कि मुझसे शादी कर लो। जिया कहती है कि क्या मैं पागल हूँ जो तुमसे शादी करूँगी। वो कहता है कि हम दोनों के बीच जो कुछ भी हुआ उसे तो यही लगता है कि शादी कर लेनी चाहिए। जिया सोचती है कि ये प्रेसिडेंट तो एक नंबर का प्ले बॉय है। चैन जिया को एग्रीमेंट देता है। जिया उसे पढ़ने लगती है जिस पर एक बंगलो के बारे में भी लिखा हुआ था। चैन कहता है कि हम शादी के बाद वहीं पर रहेंगे। जिया कहती है कि मुझे नहीं रहना। चैन कहता है कि डिवोर्स के बाद वो घर तुम्हारा हो जाएगा और मैं तुम्हें टेन मिलियन भी दूंगा। जो सुनने के बाद तो जिया चैन को पकड़कर हस्बैंड ही कहने लगती है। चैन कहता है कि तुम्हारा कोई बॉयफ्रेंड तो नहीं है ना। जिया को याद आता है कि इंटरव्यू में उससे पूछा गया था कि क्या तुम्हारा कोई बेबी है, क्योंकि ये पोस्ट मदर के लिए नहीं थी। तो तभी जॉब के लिए जिया ने यहाँ पर झूठ बोल दिया होता है कि मेरा कोई बेबी नहीं है। और यहाँ पर अभी भी जिया झूठ ही बोलती है कि मेरा बॉयफ्रेंड कैसे हो सकता है। चैन कहता है कि एक एम्प्लॉय ने झूठ बोला था जॉब के लिए, तो मैंने उसकी लाइफ ही बर्बाद कर दी थी। जो सुन के जिया सोचने लगती है कि कहीं ये सब उसके साथ ना हो जाए। चैन कहता है कि क्या सोच रही हो। जिया कहती है कि मैं तुम्हारे घर आ जाऊंगी। नेक्स्ट डे इन दोनों ने मैरिज सर्टिफिकेट ले लिया होता है। ग्रैंडमा तो ये देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और जिया को गिफ्ट देती है। जिया कहती है कि काफ़ी एक्सपेंसिव होगा ना। ग्रैंडमा कहती है कि क्या हुआ, अब तुम मेरी डॉटर इन लॉ हो। चैन कहता है कि हम दोनों अलग घर में रहने वाले हैं। तभी जिया चैन को ऑरेंज खिलाने लगती है, जो देख के ग्रैंडमा कहती है कि तुम हॉस्पिटल जाओ, तुम्हें ऑरेंज से एलर्जी है ना। जिया सोचती है कि ये एलर्जी तो रुई को भी है। बाद में रात में जिया रुई के साथ चैन के घर पर आती है और कहती कि तुम यहीं पर रुको, मैं सामान रख के आती हूँ। इतना बड़ा घर देख के रुई कहने लगती है कि कहीं आपने रिच हस्बैंड तो नहीं ढूंढ लिया ना। जिया कहती है कि बेटा ये मेरे बॉस का घर है। रुई कहती है कि मैं आपके बॉस के घर में नहीं, आपके हस्बैंड के घर में रहना चाहती हूँ, मुझे डेट चाहिए, आप जल्दी से शादी कर लो ना। जिया कहती है कि मेरे बॉस बहुत हैंडसम है, हम दोनों मिलकर उन्हें पटा लेंगे। जो सुनकर रूही मान जाती है। यहाँ पर बाहर रूही खेल रही होती है और जिया अंदर सामान रखने के लिए जाती है। यहाँ पर वो देखती है कि चैन भी है, तो वो पूछती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। चैन कहता है कि तुम मेरी वाइफ हो तो मुझे तो यहीं रहना चाहिए ना। सोचती है कि कहीं इसको पता ना चल जाए रूही के बारे में। चैन कहता है कि मुझसे झूठ मत बोलना क्योंकि मुझे ऐसे लोग बिल्कुल पसंद नहीं है। देन वो बाहर जाने लगता है और उधर से रुई आ रही होती है, इसीलिए जिया चैन को पकड़ लेती है। चैन कहता है कि क्या कर रही हो। वो कहती है कि तुम्हारे हैंडसम फेस पर कुछ लगा है। चैन वापस से जा रहा होता है, तभी जिया उसे पकड़ कर कहने लगती है कि मैंने ठीक से देखा नहीं, लेकिन तुम काफ़ी ज़्यादा हॉट भी हो। चैन कहता है कि तुम मुझे टीज कर रही हो ना, और वो फिर से जाने लगता है तो जिया उसके क्लोज आ जाती है। चैन कहता है कि ये क्या कर रही हो। वो कहती है कि आज हमारी वेडिंग नाइट है ना, तुम्हें शावर लेके मेरा वेट करना चाहिए। वो चैन को धक्का मारती है और चैन भी वहाँ से चला जाता है। बाद में जिया बाहर आती है, रूही पूछती है कि आप कहाँ चले गए थे। इधर चैन तो ख्वाबों में ही खो गया था। वो सोचता है कि मैं हूँ ही इतना ज़्यादा हैंडसम, अब वो मुझसे नहीं बचने वाली। चैन शावर लेके बाहर आता है, तभी वो जिया को देखता है जो चैन के पास आने लगती है और वो दोनों किस करने ही वाले थे। तभी चैन का फ़ोन आ जाता है। असिस्टेंट कहता है कि बॉस आप इतने लेट क्यों हो गए हैं।
अभी तक ऑफिस क्यों नहीं आए? चैन समझ जाता है कि ये तो बस वो सपना देख रहा था। नेक्स्ट सीन में चैन को ऑफिस में काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। असिस्टेंट कहता है कि आपको क्या हो गया है बॉस, वैसे लगता है कि आप वेडिंग नाइट एंजॉय कर रहे थे इसीलिए लेट हो गए। इधर जिया को पता चलता है कि रूही की तबीयत ठीक नहीं है तो वो उसके स्कूल आती है। तभी उसके पीछे चैन भी आ गया था क्योंकि उसको जाना था कि जिया कहाँ जा रही है। जिया रूही के साथ होती है और चैन को देखकर कहने लगती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, और सोचती है कि आज तो मैं गई काम से। चैन पूछता है कि ये कौन है, लेकिन रूही ने तो जिया को आंटी ही कह दिया था। वो कहती है कि आंटी ये आपके बॉयफ्रेंड है क्या? जिया भी कहने लगती है कि बॉस आज मैं ऑफिस नहीं आ पाऊंगी, मुझे ना अपनी नीस को हॉस्पिटल लेके जाना है, वो बीमार है। चैन कहता है कि ठीक है तो फिर मैं भी चलूँगा। हॉस्पिटल में चैन रूही को कहता है कि तुम तो बहुत क्यूट हो, तुम्हारे मॉम डैड कितने लकी हैं, वैसे तुम्हें कॉल कैसे हो गया था? रूही कहती है कि वो कल रात में बहुत टाइम तक बाहर थी ना इसलिए। जिया अपनी बेटी का मुंह बंद करवा देती है और कहती है कि रूही के घर में प्रॉब्लम चल रही है ना इसीलिए ये ऐसी बातें कर रही है। तभी रूही के चेकअप का टाइम हो जाता है। चैन कहता है कि मैं मेडिसिन लेकर आता हूँ। रूही कहती है कि मैं स्मार्ट हूँ ना, आपके बॉस के सामने मैंने आपको आंटी कह दिया, जो सुन के जिया अपसेट हो जाती है और कहती है कि मुझे झूठ नहीं बोलना चाहिए था। रूही कहती है कि कोई बात नहीं, आपको पैसे चाहिए ना मेरे लिए, और मैं तो इतनी क्यूट और स्मार्ट हूँ ही, आपका साथ देने वाली हूँ। जिया कहती है कि हाँ तुम तो बहुत प्यारी हो। तभी चैना के कहता है कि तुमने अभी सिंगल मॉम कहा क्या? जिया कहती है कि हाँ क्योंकि मेरी भाभी सिंगल मॉम है। वो कहता है कि तो तुम्हारा भाई कहाँ है? जिया बताती है कि उनका डिवोर्स हो चुका है। चैन कहता है कि फिर तो कितना मुश्किल होता होगा ना ये सब रूही के लिए। जिया कहती है कि हाँ, और मेडिसिन लेने चली जाती है। जिया के जाने के बाद रूही कहती है कि क्या आप मेरी आंटी को पसंद करते हो? चैन कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है। रूही कहती है कि फिर आप इतना ब्लेस क्यों कर रहे हो? तभी यहाँ पर जिया आ जाती है। चैन कहता है कि हम रूही को अपने साथ भी रख सकते हैं। जो सुनकर जिया तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है, वो रूही को हक कर लेती है। यहाँ पर चैन को लगा था कि वो उसे हक करेगी। चैन सोचता है कि ये क्या हो गया। जिया कहती है कि क्या बोल रहे हो? चैन कहता है कि कुछ भी नहीं, अब तुम मेरी वाइफ हो तो क्या ही कह सकता हूँ। जो सुनकर रूही कहती है कि क्या आप दोनों ने शादी कर ली? जिया कहती कि नहीं, ये फेक मैरिज है। जो सुनकर रूही कहती है कि मैं सब समझती हूँ, ये अंकल मुझे पसंद आए। हॉस्पिटल में सभी चैन को देख के कह रहे थे कि ये कितने अच्छे डैड है ना। जिया उस लड़की को कहने वाली थी कि ये रूही के डैड नहीं है, लेकिन चैन उसको रोक देता है और सोचने लगता है कि मुझे भी ऐसी ही बेटी चाहिए, कितनी ज़्यादा क्यूट है ना, काश ये मेरी ही बेटी होती। नेक्स्ट डे जिया और चैन रूही को स्कूल छोड़ने के लिए जाते हैं। रूही कहती है कि आप ज़्यादा ही हैंडसम हो अंकल। जिया कहने लगती है कि अच्छा हुआ रूही ठीक हो गई, वरना मेरा क्या होता। नेक्स्ट सीन में लीजा ऑफिस में होती है और अपनी टीम मेंबर से बात कर रही होती है। तभी वो जिया को यहाँ से जाते हुए देखती है। वो सोचती है कि इसको जॉब मिल गई है क्या, और वो अपनी एम्प्लॉय से कहती है कि जितने भी न्यू इंटर्न आए हैं उनके डिटेल्स ला के मुझे दो। वो डिटेल्स ला कर देती है तो यहाँ पर लीजा जिया का नाम देखकर समझ जाती है कि ये वही लड़की है जो कि चैन के बच्चे से प्रेग्नेंट हुई थी। लीजा को तो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा था कि इसकी वजह से मैं चैन से शादी नहीं कर पाई, लेकिन अब मैं तुम्हें बताती हूँ कि मैं हूँ कौन। तभी यहाँ पर जिया आ जाती है और कहती कि आपने मुझे बुलाया, और कहने लगती है कि हम लोग पहले कभी मिले हैं क्या।
लीजा सोचती है कि क्या इसको मैं याद हूँ। तभी जिया कहती है कि आपको मैंने प्रेसिडेंट के साथ देखा था ना, वैसे आपको ऐसे मैन से दूर ही रहना चाहिए। लीजा कहती है कि मैं एचआर डिपार्टमेंट के डायरेक्टर हूँ। जिया कहती है कि माफ़ करना, मुझे पता नहीं था। तभी एक लड़की प्रोजेक्ट की इन्फॉर्मेशन लेकर आती है। लीजा जिया से कहती है कि तुम मीटिंग के लिए जाने वाली हो। वो लड़की कहती है लेकिन ये तो न्यू एम्प्लॉय है ना। जो सुनकर लीजा कहने लगती है कि मैं इस डिपार्टमेंट की डायरेक्टर हूँ, इसलिए मुझे पता है कि मैं क्या कर रही हूँ, समझी तुम। जो देख समझ गई थी कि इसको कुछ कहने का कोई फ़ायदा नहीं है और वो फाइल्स लेकर चली जाती है। ऑफिस में कुछ लड़कियां बातें कर रही होती है कि वो तो न्यू एम्प्लॉय है, उसको पता भी नहीं है कि ये बंदा जिसको वो प्रोजेक्ट की इन्फॉर्मेशन देने के लिए गई है एक नंबर का लड़की बाज है। लेकिन लीजा मैडम को न्यू एम्प्लॉय को वहाँ पर भेजने की क्या ज़रूरत थी, ये सब चैन ने भी सुन लिया था। इधर जिया उस बंदे को प्रोजेक्ट की सारी इन्फॉर्मेशन दे रही थी। वो बंदा कहता है कि बाहर बहुत ज़्यादा गर्मी है, क्यों ना तुम कोल्ड ड्रिंक पी लो। जिया कहती है कि मैं डाइटिंग पर हूँ, तो वो कहता है कि ठीक है फिर पानी तो पी ही सकती हो ना। तो जिया पानी पी लेती है, जो देख के वो बंदा स्माइल करने लगता है। इधर चैन भी उस होटल में पहुंच जाता है और उसको जिया का कार्ड मिलता है। वो एक एम्प्लॉय से पूछता है कि ये लड़की कहाँ पर है। वो बताती है कि अभी उसको एक ओल्ड मैन एक रूम में लेके गया है। इधर वो बंदा जिया के क्लोज आ रहा होता है, तभी यहाँ पर चैन पहुँच जाता है और उसकी पिटाई करने लगता है। असिस्टेंट आके कहता है कि इसको मैं देख लूँगा, आप जाके मैडम को संभालो। वो बंदा कहने लगता है कि ये लड़की आपकी क्या लगती है जो आप आ गए। असिस्टेंट कहता है कि ये हमारी मैडम है। इधर जिया ने तो चैन का हाथ पकड़ लिया था। चैन कहता है कि तुम ये क्या कर रही हो, लेकिन जिया तो उसे किस करने वाली थी। चैन उसे रोक रहा था लेकिन वो सुन ही नहीं रही होती, तो चैन उसे उठाकर बाथटब में ले जाता है, लेकिन जिया ने चैन को भी पकड़ लिया था। ये दोनों यहाँ पर मस्ती करने लगे थे और जिया चैन को किस करने लगती है। मॉर्निंग में चैन कहता है कि कल रात जो तुमने मेरे साथ किया है ना वो मैं भूलने वाला नहीं हूँ, अब तुम्हें मेरे साथ ही रहना होगा। जिया कहती है कि मैंने क्या किया था, ये तुम क्या बकवास कर रहे हो। अभी दोनों को रुई की याद आती है और जल्दी से घर आते हैं। उन्हें रुई की काफ़ी ज़्यादा फिक्र हो रही थी। रुई कहती है कि मैंने डिनर भी कर लिया है और डिशवॉश भी कर दिए थे, क्योंकि रुई को लगा था कि वो दोनों ओवर टाइम वर्क करने वाले हैं। चैन कहता है कि मैंने तुम जैसी स्मार्ट बच्ची नहीं देखी। रुई कहती कि हाँ वो तो मैं हूँ ही, मुझे कुकिंग भी आती है। चैन कहता है कि ठीक है चलो अब हमारे साथ भी डिनर कर लो। यहाँ पर रूही चैन को डैड कह रही होती है, तो जिया कहती है कि ये क्या बोल रही हो, इन्हें अंकल कहना चाहिए। रूही बताती है कि वो मेरी स्कूल में पेरेंट्स चाइल्ड कंपटीशन है ना, इसीलिए मैं चैन अंकल को डैड कह रही हूँ। चैन अंकल भी मेरे डैड बनकर स्कूल आएंगे ना मेरे साथ। चैन कहता है कि हाँ तुम मुझे डैडी कहकर बुलाओ। जो सुन के जिया सोचती है कि ये पागल हो चुका है क्या, इसकी गर्लफ्रेंड सुन लेगी तो क्या ही होगा, वैसे भी इसको किसी की पड़ी तो है नहीं। रूही पूछने लगती है कि क्या मैं चैन अंकल को डैड कह सकती हूँ, तो जिया कहती है कि हाँ हाँ क्यों नहीं। नेक्स्ट डे जिया ऑफिस में आती है जहाँ पर उस बंदे की वाइफ आ गई थी जो कल रात को जिया को होटल रूम में लेके गया था। वो बंदी कहने लगती है कि तुम तो डील के बहाने मेरे हस्बैंड को फंसा रही थी। जिया कहती है कि ये तो मुझे कहना चाहिए क्योंकि तुम्हारा हस्बैंड है कैसा ये सभी लड़कियों को पता है। वो कहती है कि मैंने अपने हस्बैंड की शर्ट पर लिपस्टिक के मार्क देखे थे। तो जिया कहती है कि होगा किसी और लड़की का, वैसे भी आपके हस्बैंड तो है ही लड़की बाज। वो बंदी कहती कि नहीं मैंने सुना है कि कल तुम मेरे हस्बैंड के साथ गई थी और वो जिया पर गंदा पानी फेंकने वाली थी। लेकिन उससे पहले जिया का हीरो हस्बैंड चैन पहुँच जाता है और उस बंदी को कहने लगता है कि एक तो तुम मेरी कंपनी में आई हो और ऊपर से मेरे एम्प्लॉय को परेशान भी कर रही हो। मुझे नहीं लगता कि तुम्हारे हस्बैंड की शक्ल इतनी अच्छी है जो उसको कोई भी देखेगा। और वैसे भी मैं आपके हस्बैंड की कंपनी को बैंकरप्ट करवाने वाला हूँ। वो बंदी कहती है कि अच्छा अब इसको भी तुम पटाने लगी हो। और चैन से कहती है कि वैसे भी तुम हो कौन, क्या खुद को इस कंपनी के प्रेसिडेंट समझ रहे हो? चैन कहता है कि तो फिर देखते हैं, तुम्हें जल्दी पता चल जाएगा। लेकिन उस बंदी का एटीट्यूड तो अभी भी बदला नहीं था। वो कहती है कि तुम कुछ नहीं कर सकते। जिया कहती है कि देखो तुम्हारा हस्बैंड भी आ चुका है। तभी यहाँ पर लीजा आते हुए कहने लगती है कि जिया मैंने तुम्हें डील करने के लिए कहा था, क्लाइंट को पटाने के लिए नहीं। लेकिन चैन को तो सब कुछ अच्छे से पता था, इसीलिए वो सबको जेल पहुँचा देता है और इस सब में लीजा भी मिली हुई थी तो उसे भी। जिसके बाद चैन जिया की केयर कर रहा था। जिया कहती है कि तुम ना होते तो पता नहीं आज क्या होता। चैन कहता है कि अरे मैं तुम्हारा हस्बैंड हूँ, कैसे तुम्हारी हेल्प ना करूँ, और वैसे भी तुम इतनी अगली दिखती हो, कोई भी लड़का तुम्हें क्यों ही देखेगा। जो सुन के जिया को गुस्सा आ जाता है, लेकिन चैन उसे अपने करीब कर लेता है। ये कुछ एम्प्लॉयज़ ने भी देख लिया था। वो कहती है कि क्या हमें यहाँ से चले जाना चाहिए। चैन कहता है मैं तो जिया को मेडिसिन देने आया था। जिया भी कहती है कि हाँ और कुछ भी नहीं है। लेकिन एम्प्लॉयज़ तो समझ ही चुकी थी, क्योंकि आज तक कभी भी चैन ने किसी की भी हेल्प नहीं की थी। चैन शर्मा के यहाँ से चला जाता है। बाद में एम्प्लॉयज़ जिया से पूछने लगती है कि क्या चैन तुम्हारा बॉयफ्रेंड है। तभी यहाँ पर एक बंदी आती है जो लीजा की फ्रेंड भी थी। वो कहती है कि बॉस को एक फ़ाइल देने जाना है। एक एम्प्लॉय कहती है कि ये काम तो जिया कर देगी। जिया फाइल लेकर जाती है और ऑफिस के बाहर बातें सुनने लगती है, जहाँ जहाँ पर चैन लीजा को जॉब से निकाल रहा था, क्योंकि कल रात को जो क्लाइंट जिया को रूम में लेकर गया था ये सब और किसी ने नहीं बल्कि लीजा ने ही करवाया था। चैन को पता था कि लीजा आगे भी जिया को परेशान करेगी, इसीलिए उसे भगा रहा होता है। लेकिन जिया कहती है कि मैं छः साल से तुमसे प्यार करती हूँ। चैन कहता है कि हाँ, और मैं छः साल से तुम्हें कह रहा हूँ कि मुझसे दूर रहूँ, क्योंकि मैंने कभी भी तुमसे प्यार नहीं किया, नहीं कभी करने वाला हूँ। लीजा तो गुस्सा करने लगती है। चैन कहता है कि तुमने मुझसे शादी करने के लिए क्या कुछ नहीं किया, यहाँ तक कि प्रेग्नेंट भी हो गई, लेकिन अब मैं और कुछ नहीं होने दूंगा। लीजा गुस्से से बाहर आती है, जहाँ पर वो जिया को देखकर कहती है कि मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। जिया सोचती है कि अब मैंने क्या किया और उसे चिल्लाकर कहती है कि अब किसी प्रोजेक्ट के लिए मुझे मत भेज देना। जिसके बाद वो अंदर आती है और कहती है कि तुम लीजा से प्यार से बात नहीं कर सकते क्या? चैन कहता है कि बिल्कुल नहीं। जिया कहती कि वो तुम्हारे बेबी की माँ बनने वाली थी। चैन कहता है कि वो मेरा नहीं किसी और का बेबी था। जो सुन के जिया को गुस्सा आ जाता है और वो चैन की पिटाई करने लगती है, क्योंकि जिया को लग रहा था कि चैन ने लीजा को तब छोड़ दिया जब वो प्रेग्नेंट थी। जिया कहती है कि मुझे डिवोर्स चाहिए, तुम जैसे मैन के साथ मैं नहीं रहने वाली। चैन सोचता है कि ऐसा मैंने क्या कर दिया जो तुम इतने ज़्यादा गुस्से में हो। इधर ऑफिस के बाहर जिया की ग्रैंड माँ कहती है कि मुझे अंदर जाने दो, मैं जिया से मिलना चाहती हूँ, मैंने सुना है कि उसने शादी कर ली है और मुझे ब्राइड प्राइस भी नहीं मिला। ये सब देख के लीजा कहती है कि मैं आपकी हेल्प कर सकती हूँ। रात में जब जिया घर जा रही थी तभी उसको कोई पकड़ लेता है। यहाँ पर चैन घर पर उसका वेट कर रहा होता है कि आखिर ये कब आएगी।
असिस्टेंट कहता है कि आपको मैडम को कॉल कर लेना चाहिए। चैन कहता है कि वो गुस्से में गई थी, क्या पता आएगी भी कि नहीं, कहीं किसी फ्रेंड के घर तो नहीं चली गई। असिस्टेंट उसे एक वीडियो दिखाता है जिसमें वो लड़की कह रही होती है कि लड़कियाँ उन पर ही गुस्सा करती हैं जिनसे वो प्यार करती हैं, जो सुनकर वो तो खुश होने लगा था। असिस्टेंट उसे भी कहता है कि बॉस आपको प्यार हो चुका है, ये देख के ही लगता है। चैन कहता है लेकिन वो तो मुझे भाव ही नहीं देती और सोचता है कि अभी तक तो उसे आ जाना चाहिए था ना। असिस्टेंट कहता है कि आपको कॉल करके पूछ लेना चाहिए ना। चैन जिया को कॉल करता है लेकिन लग ही नहीं रहा होता, तो चैन को और भी ज़्यादा गुस्सा आने लगता है। वो सोचता है कि इस लड़की को मैं छोड़ने वाला नहीं हूँ, पता नहीं कहाँ चली गई है। इधर हम देखते हैं कि जिया को उसकी ग्रैंडमा ने ही पकड़वाया था और इवन यहाँ पर उन्होंने रुई को भी किडनैप कर लिया होता है। इधर चैन अपनी ग्रैंडमा के पास जाकर उनसे पूछता है कि क्या जिया यहाँ पर भी नहीं है। ग्रैंडमा कहती है कि क्या तुम दोनों ने झगड़ा किया है। फिर जिया का कॉल आ जाता है। वो कहने लगती है कि जल्दी से वन मिलियन लेके मेरी ग्रैंडमा के पास आ जाओ। चैन सोचता है कि जिया ने कभी भी पैसे की बात नहीं की थी। ग्रैंडमा पूछती है कि क्या हुआ है। चैन कहता है कि जिया की फैमिली को ब्राइड प्राइस चाहिए। तो सुन के ग्रैंडमा कहती है कि हाँ तो जल्दी से लेकर जाओ ना। वो बहुत से सामान लेकर जा रहा होता है लेकिन रास्ते में कार बिगड़ जाती है। चैन असिस्टेंट से कहता है कि टैक्सी तो होगी ही ना। असिस्टेंट कहता है कि क्या बॉस, ऐसे विलेज में टैक्सी कहाँ ही मिल पाएगी। चैन कहता है लेकिन मुझे तो अपनी वाइफ के पास जाना है। फिर क्या था, असिस्टेंट लेकर आ जाता है बाइसिकल। चैन को लग रहा था कि ये क्या ही हो रहा है, सभी चैन और असिस्टेंट को ही देखे जा रहे थे। इधर ग्रैंड माँ जिया से कहती है कि क्या सच में तुम्हारा हस्बैंड इतना ज़्यादा रिच है। जिया सोचती है कि पता नहीं पैसों का सुनकर वो आएगा भी या नहीं, लेकिन तभी चैन आ जाता है और वो अपने साथ तो डिफरेंट बर्ड लेकर आया था, जो देख के एक बंदा कहता है कि ये सब क्या है, हमें ये बर्ड नहीं चाहिए। ग्रैंड माँ भी कहने लगती है कि तुम्हारा हस्बैंड तो कहीं से भी रिच नहीं लगता है। यहाँ पर चैन तो ये देखकर हैरान हो जाता है कि एक्चुअल में उसकी वाइफ को किडनैप किया गया है। वो कहने लगता है कि आपने मेरी वाइफ को पकड़कर गलती कर दी। वो बंदा कहता है कि फिर तुम क्या कर लोगे। यहाँ पर चैन तो सभी की पिटाई कर देता है। ग्रैंडमा कहती है कि तुम क्या कर रहे हो, लेकिन चैन तो अपनी वाइफ और रुई को लेकर जाने वाला था। ग्रैंडमा कहती है कि कहना होगा किसी और की बेटी को तुम खुद की बेटी कह रहे हो। जिया को तो पता ही होगा कि रुई का डैड कौन है, बच्ची के साथ जिया से कौन ही शादी करता। यहाँ पर चैन को पता चल जाता है कि एक्चुअल में रुई जिया की ही बेटी है। तभी असिस्टेंट सभी गिफ्ट लेके आता है, जो देख के अंकल और सभी लोग बातें करने लगते हैं कि ये रियल भी है या नहीं। इस बंदे को देखकर तो बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि ये इतना ज़्यादा रिच होगा। जिया देखती है कि रुई की तबीयत ठीक नहीं है तो वो कहती है कि चैन चलो जल्दी यहाँ से। जाते हुए जिया असिस्टेंट से कहती है कि ये लोग गिफ्ट के लायक नहीं है, तो ये सब वापस ले जाओ। यहाँ पर एक आंटी न्यूज़ में देखकर कहती है कि जिया का हस्बैंड सच में रिच है, देखो ये चैन ग्रुप का प्रेसिडेंट है। जो जानकर सभी परेशान हो जाते हैं क्योंकि इतने ज़्यादा रिच मैन की इंसल्ट कर दी थी इन सभी ने मिलके। लेकिन ग्रैंडमा कहने लगती है कि पकड़ो जिया को, पैसे देकर जाए वो हमें। इधर चैन और जिया तो निकल भी चुके थे, लेकिन ग्रैंडमा भाग भाग के जिया को रोकने की कोशिश कर रही थी। घर आने के बाद चैन गुस्से में था। उसके पास जिया आती है और कहती है कि मुझे माफ़ करना। चैन कहता है कि तुमने झूठ क्यों बोला जबकि रुई तुम्हारी ही बेटी है। जिया कहती है कि अगर बता देती तो तुम नाराज़ हो जाते ना। चैन कहता है कि तुम्हें तो मज़ा आया होगा ना मुझसे झूठ बोल के, ये जानते हुए भी कि मुझे झूठ बोलने वाले लोग बिल्कुल पसंद नहीं हैं, और गुस्से में उसे किस कर देता है। जिया भी इस पर गुस्सा करने लगती है कि मुझे नहीं लगता कि मैंने गलत किया है।
तुम्हारी ही कंपनी सिंगल मॉम को जॉब नहीं देती और मुझे पैसों की ज़रूरत थी तो मैं क्या करती। तुमने अपनी प्रेग्नेंट गर्लफ्रेंड को भी छोड़ दिया, मुझे तो लगता है कि तुम्हें बच्चे पसंद ही नहीं है और गुस्सा होकर चली जाती है। और वो तो अपना बैग पैक करके भी जा रही होती है। जिया कहती है कि डिवोर्स पेपर मैं तुम्हें सेंड कर दूंगी। चेन कहता है कि ये नहीं चलेगा क्योंकि हमारा एक साल का एग्रीमेंट हुआ था। वो कहती है कि तो क्या हुआ, अब तुम्हें मैं पसंद नहीं हूँ तो मैं यहाँ से चली जाती हूँ। चैन कहता है कि किसने कहा कि तुम मुझे पसंद नहीं हो और वैसे भी तुम्हें मैं कहीं नहीं जाने दूंगा और रूही की तबीयत भी अभी ठीक नहीं है। एग्रीमेंट खत्म होने तक तो तुम्हें इस घर में ही रहना होगा। जो सुनकर जिया भी वापस अपने रूम में जाने लगती है। नेक्स्ट सीन में असिस्टेंट आकर बताता है कि जिया मैडम को उनकी ग्रैंडमा बहुत ज़्यादा परेशान करती थी, इसीलिए वो सिटी आ चुकी थी। चैन कहता है कि और कुछ, असिस्टेंट कहता है कि और तो अभी कुछ पता नहीं चला है, मैं इन्फॉर्मेशन निकाल रहा हूँ। और बताता है कि जिया मैडम की ग्रैंडमा के साथ लीज़ा भी मिली हुई थी। देन चैन लीज़ा से मिलने जाने वाला था, तभी लीज़ा आके कहती है कि मुझे माफ़ कर दो, मुझे जेल नहीं जाना। चैन कहता है कि छः साल पहले भी तुमने आंटी के साथ मिलकर मुझे फंसाने की कोशिश की थी प्रेग्नेंट होके, जबकि मैंने तो तुम्हें कभी टच भी नहीं किया था, लेकिन तुम हर टाइम क्या सोचती रहती हो कि तुम जो भी चाहोगे वो तुम्हें मिल जाएगा। लीजा हंसने लगती है और कहती है कि मैंने क्या कुछ नहीं किया तुम्हारे लिए और तुम ये सब कह रहे हो। चैन कहता है कि तुमने मेरे लिए नहीं बल्कि मेरे पैसों के लिए किया है सब कुछ, मुझे पता था कि आंटी और तुम क्या करना चाहते हो। लीजा कहती कि ठीक है तुम मुझे जाने दो, मैं तुम्हें एक बात बता सकती हूँ। चैन कहता है कि अब कौन सा झूठ बोलने वाली हो तुम। लीजा उसे बताती है कि मैं कभी प्रेग्नेंट थी ही नहीं, लेकिन तुम्हारा स्पर्म किसी और लड़की को ट्रांसफ़र कर दिया गया था और अभी तुम्हारा पाँच साल का बच्चा भी है। तुम मुझे पैसे दे दो और यहाँ से अब्रोड भेज दो, मैं किसी को परेशान नहीं करूँगी और तुम्हें बता दूंगी कि तुम्हारा बच्चा कहाँ है। चैन कहता है कि तुम्हें क्या लगता है कि मैं तुम्हारी बातों पर भरोसा करूँगा। और असिस्टेंट को लीजा को पकड़ने के लिए कहता है, लेकिन लीजा उसे बाइट करके वहाँ से भाग जाती है। असिस्टेंट उसके पीछे जाने वाला था, लेकिन चैन कहता है कि छः साल पहले क्या हुआ था उस सभी के बारे में पता लगाओ। नेक्स्ट सीन में हॉस्पिटल में रूही चैन का वेट कर रही थी। जिया कहती है कि वो तुम्हारे डैड नहीं है। रूही कहती है कि नहीं वो मेरे डैड हैं, उन्होंने कहा था कि वो कल मेरे साथ स्कूल चलेंगे। जिया को याद आता है कि उसने चैन को कहा था स्कूल एक्टिविटी के बारे में, लेकिन चैन तो वहाँ से चला गया था। नेक्स्ट डे स्कूल में रूही कहती है कि क्या डैड नहीं आने वाले हैं। जिया कहती है कि वो तुम्हारे डैड नहीं है, मैंने तुम्हें बताया था ना, वैसे भी मैं हूँ ना तुम्हारे साथ। रूही तो अपसेट हो जाती है और कहती है कि चैन अंकल को डैड होने की एक्टिंग ही तो करनी थी और उन्होंने मुझसे प्रॉमिस भी किया था ना। जिया कहती है कि कोई बात नहीं, मैं हूँ ना तुम्हारे साथ। तो इसके बाद यहाँ पर फादर्स डे कंपटीशन स्टार्ट हो जाता है और सभी को केक डेकोरेट करना था। रूही कहती कि मुझे प्राइज़ चाहिए जो कि एक बैग था। तभी रूही का क्लासमेट कहता है कि तुम्हारे तो डैडी नहीं है, इसलिए तुम इस कंपटीशन में नहीं आ सकती। इवन उस बच्चे के डैड भी कह रहे थे कि सही तो कह रहा है मेरा बेटा, लेकिन जिया उनकी बातों को इग्नोर कर देती है। रूही और जिया ने मिलकर बहुत अच्छे से केक डेकोरेशन किया था। उस लड़के को ये अच्छा नहीं लगता है और वो रूही को धक्का देके कहता है कि तुम्हारे डैड नहीं है। जिया कहती है कि ये तुम क्या कह रहे हो, और उसके डैड से कहती कि तुम्हारे बच्चे को समझाओ, लेकिन उस बच्चे का डैड तो कहने लगता है कि मेरा बेटा सही तो कह रहा है। जिया कहती है कि स्कूल में डैड ना आए उससे क्या ही फर्क पड़ता है। तभी वो बच्चा जिया और रूही का केक खराब कर देता है। रूही टीचर को कहती है कि देखो ना ये क्या कर रहा है। उस बच्चे के डैड कहते हैं कि आप में से किसी ने देखा है क्या कि मेरे बेटे ने रूही का केक खराब किया है।
टीचर उस बच्चे पर गुस्सा करने वाली थी, तभी दूसरी टीचर कहती है कि रहने दो, क्योंकि ये स्कूल में डोनेशन देते हैं, इसीलिए हम कुछ कह नहीं सकते हैं। अब वो टीचर कहने लगती है कि आपने देखा है क्या केक को ख़राब होते हुए, लेकिन यहाँ पर कोई कुछ भी नहीं कहता है। जो देख के जिया कहती है कि मैंने तो देखा है ना। टीचर कहती है कि हम आपकी बातों पर भरोसा नहीं कर सकते हैं। जिसके बाद यहाँ पर उस बच्चे को फर्स्ट प्राइज़ मिल जाता है और बैग भी। जिया कहती है कि सभी ने अच्छे से केक डेकोरेट किया है, फिर इसको फर्स्ट प्राइज़ क्यों मिल रहा है? तो टीचर कहने लगती है क्योंकि ये हमारे स्कूल को डोनेशन देते हैं, इसलिए इनको फर्स्ट प्राइज़ मिल रहा है। जिया कहती है कि ये क्या बात हुई भला। वो बंदा कहने लगता है कि डेड नहीं है तो प्राइज़ भी नहीं मिलना चाहिए ना। जो सुन के जिया भी उसकी केक को ख़राब कर देती है और कहती है कि ये स्कूल तो अनएजुकेटेड टीचर्स से भरा हुआ है। वो बंदा कहने लगता है कि तुमने मेरी केक बिगाड़ दी है, ये तुमने अच्छा नहीं किया है। जिया कहती है कि मैं भी ये कह सकती हूँ ना। सभी लोग कहने लगते हैं कि हाँ हमने देखा है, ये रुई की मॉम ने किया है। जिया कहती है कि ये तो कोई एविडेंस नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पर सभी जिया को कहने लगते हैं कि सुना है कि तुम्हारा कोई हस्बैंड ही नहीं है, तो क्या ये बेटी तुम्हारे बॉयफ्रेंड की है? अब सभी जिया और रुई के बारे में बातें बनाने लगे थे। रुई की टीचर कहने लगती है कि आपको यहाँ से चले जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आप सभी के काम को ख़राब कर रही हैं। तभी यहाँ पर चैन आ जाता है और कहता है कि किसने कहा कि रुई के डैड नहीं है। उस बच्चे का डैड तो चैन के सामने भी एटीट्यूड ही दिखा रहा था। बाद में क्या था, चैन उसकी पिटाई कर देता है। रुई कहती कि अच्छा वो आप आ गए, देखो ना सभी हमें परेशान कर रहे हैं। टीचर कहती है कि क्या ये रुई के डैड है? वो बंदा कहता है कि है तो क्या हुआ, स्कूल में डोनेशन तो मैं ही देता हूँ, इसीलिए फर्स्ट प्राइज़ तो मेरे बेटे को ही मिलेगा। असिस्टेंट कहता है कि तुम्हें पता भी है कि ये है कौन। तभी स्कूल का ऑनर आके कहने लगता है कि यहाँ पर ये सब क्या चल रहा है, तुम लोगों को पता नहीं है कि ये कौन है। लेकिन यहाँ पर तो टीचर के दिमाग में बात अभी घुसी नहीं होती है। वो रुई को स्कूल से बाहर निकालने के लिए कहने लगती है कि इसको यहाँ पर नहीं रखना चाहिए जिसकी मॉम ऐसी हो। ऑनर कहता है कि तुम्हें पता भी है कि ये कौन है। इवन वो टीचर को भी जॉब से निकाल देता है। अब यहाँ पर सभी को पता चल जाता है कि चैन इस सिटी का रिच मैन है। फिर क्या था, सभी लोग माफ़ी मांगने लगते हैं। जिसके बाद चैन रुई से कहता है कि मैं लेट आया, मुझे माफ़ कर देना, लेकिन आज के बाद तुम्हें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। रुई भी मान जाती है। जिसके बाद चैन घर आके रुई को सुला रहा होता है और बाद में नाराज़ होकर बैठ जाता है। जिया कहती है कि थैंक यू, आज तुम आ गए स्कूल। वो कहता है कि तुम पागल हो चुकी हो, जहाँ भी जाती हो सभी तुम्हें बुली करने लगते हैं, मेरे सामने तो बहुत बोलती हो, बाहर क्या हो जाता है। जिसके बाद जिया टीवी देखने लगती है जिसमें जैन का इंटरव्यू चल रहा था, जहां वो सिंगल मॉम के बारे में बात कर रहा था। इवन अब तो वो अपनी कंपनी में सिंगल मॉम को भी जॉब देगा और एक्स्ट्रा सैलरी भी। ये देख के चैन कहने लगता है कि देखा मैं कितना सोचता हूँ तुम्हारे बारे में। जिया कहती है कि अच्छा तो आज तुम इस इंटरव्यू के लिए गए थे। और फिर जिया उसे मस्का लगाने लगती है और कहती है कि देखो ना इंटरव्यू में तुम कितने ज़्यादा हैंडसम लग रहे हो। वो कहता है कि ये सब तुम मुझे क्यों कह रही हो। जिया कहती है कि ऐसे क्यों बोल रहे हो, मैं तुम्हारी तारीफ ही तो कर रही हूँ। वो कहता है कि ऐसी बात है क्या। वो कहती है कि हाँ अब मान भी जाओ ना, वरना फिर से मैं रुई को लेकर यहाँ से चली जाऊंगी। Then जिया लीजा के बारे में कहने लगती है कि वो अच्छी लड़की है। जैन कहता है कि तुम क्या कह रही हो। यह कहती है कि मैं सची तो कह रही हूँ, पता है मेरा एक्स हस्बैंड तुम्हारे जैसा नहीं था। जो सुन के चैन को भी गुस्सा आ जाता है। वो कहता है कि तुम्हें क्या पता है कि लीजा कैसी है।
वो जानकर आईवीएफ ट्रीटमेंट लेकर प्रेग्नेंट हो गई क्योंकि वो मुझसे शादी करना चाहती थी, लेकिन मैं उससे शादी नहीं करना चाहता था। लीजा विक्टिम नहीं है बल्कि मैं हूँ। इवन तुम्हारी ग्रैंडमा के साथ मिलकर उसने ही प्लान भी किया था तुम्हें फंसाने का। जिया कहती कि अच्छा ऐसा है क्या? वो कहता है कि हाँ वही तो, वो मुझसे शादी करने के लिए कुछ भी कर सकती है और उसकी बातों पर कभी मुझे भरोसा ही नहीं था, इसीलिए मैंने लीजा को जॉब से भी निकाल दिया। जिया कहती है कि मुझे माफ़ कर दो, मुझे तो ये सब पता ही नहीं था। वो कहता है कि हाँ तभी तो समझा रहा हूँ तुम्हें। जिया कहने लगती है कि मेरा एक्स तो अच्छा था, पता है जब मेरी ग्रैंड माँ मुझे परेशान कर रही थी तो वही था जो मेरी हेल्प करता था। इवन उसने मुझे पैसे भी दिए थे मेरी हेल्प के लिए, लेकिन मेरी वजह से उसका कार एक्सीडेंट हो गया, इसीलिए मैंने सोचा कि उसके बच्चे की मॉम बन जाती हूँ, जो सुन के चैन को अच्छा नहीं लगता है क्योंकि अब वो जिया को अपने पास ही रखना चाहता था। नेक्स्ट सीन में चैन जिया और रुई के साथ घूम रहा था। यहाँ पर लीजा भी थी। तो याद करती है कि जब वो चैन के आंटी के पास गई थी माफ़ी मांगने के लिए तो उसने कहा था कि यहाँ से दूर चली जाओ। लीजा कहती है कि मैं चैन को आपके बारे में सब कुछ बता दूंगी। जो सुन के आंटी कहती है कि बता दो, तुम पर वो कहाँ ही भरोसा करता है। अब यहाँ पर लीजा को जिया पर काफ़ी गुस्सा आ रहा था। वो उसको हर्ट करने वाली थी लेकिन कर नहीं पाती क्योंकि चैन बीच में आ जाता है और उसे लग गई थी। उसको हॉस्पिटल ले जाते हैं सभी। यहाँ पर जिया को भी रूम के अंदर नहीं जाने दे रहे थे। जिया असिस्टेंट को कहती है तो असिस्टेंट जिया को अंदर लेके जाता है और कहने लगता है कि बॉस की हालत बहुत ख़राब है, पता नहीं वो कब होश में आएंगे, अगर आपको कुछ कहना है तो आप कह सकते हैं बॉस को। जिया ने चैन का हाथ पकड़ लिया था और कहने लगती है कि तुम्हारे बिना मैं कैसे ज़िंदा रहूँगी। यहाँ असिस्टेंट तो वीडियो बनाने लगा था। इवन चैन भी होश में आ चुका था। ये देख के जिया जानकर चैन को मारते हुए रोने लगती है। असिस्टेंट कहता है कि आप बॉस से थोड़ा दूर रह के बात करो ना। जिया कहती है कि लेकिन ये मेरा हस्बैंड है और चैन की पिटाई करने लगती है कि तुम नहीं रहोगे तो पैसे का क्या होगा और चिल्लाने लगती है। लेकिन चैन भी उठ जाता है और कहता है कि अच्छा हुआ मैं ठीक हो गया। असिस्टेंट कहता है कि बॉस आपको कुछ हेल्प चाहिए। बाद में जिया देखने लगती है कि तुम्हें कहाँ कहाँ लगी है, तो चैन कहता है कि तुम मेरी पिटाई कर रही थी तब तो नहीं सोचा तुमने। और वो जिया को अपने क्लोज करके एक्टिंग करने लगता है जैसे कि अब वो जिया के बिना रह ही नहीं पाएगा। जिया कहती है कि ये क्या है, चिपक क्यों रहे हो। चैन कहता है कि डिवोर्स का नाम भी मत लेना क्योंकि मैं तुम्हारा रियल हस्बैंड बनना चाहता हूँ। और वो तो जिया को किस भी करने वाला था, लेकिन जिया कहती है कि मुझे थोड़ा टाइम चाहिए, ऐसे मैं तुम्हें किस नहीं करने वाली। जो सुन के चैन उसे हग कर लेता है। जिसके बाद चैन हॉस्पिटल रूम से बाहर आ चुका था लेकिन खुद से पानी भी नहीं पी रहा था। वो कहती है कि ये तो तुम कर ही सकते हो ना। चैन कहता है कि एक तो मैंने तुम्हारी जान बचाई और तुम मुझे पानी भी नहीं दे रही हो। तभी यहाँ पर जिया का एक्स बॉयफ्रेंड डैन आ जाता है जो कि कोमा से उठ चुका था, जिसको देख के जिया कहती है कि तुम ठीक हो गए क्या। डैन पूछता है कि वैसे ये कौन है। जिया बताती है कि ये मेरे बॉस हैं। डैन कहता है कि मेरी फैमिली में पार्टी होने वाली है तो वहाँ पर तुम भी आना। जिया कहती है कि ठीक है। बाद में डैन के यहाँ से जाने के बाद चैन पूछने लगता है कि ये कौन था। जिया उससे कहती है कि वो मेरा एक्स हस्बैंड था। चैन कहता है कि अच्छा, लेकिन ये रुई के जैसा तो बिल्कुल नहीं दिख रहा था। घर आकर जिया रेडी हो रही थी, जिसको देख के चैन को तो काफ़ी ज़्यादा जलन होने लग गई थी। वो कहता है कि तुम्हें वहाँ पर जाना ज़रूरी है क्या। जिया कहती है कि अब इतने प्यार से कहा है तो जाना तो होगा ही।
वैसे भी रूही के साथ तो तुम हो ही, तो मुझे फिक्र करने की क्या ही ज़रूरत है। तभी यहाँ पर चैन प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट को बुलाता है, जो कि जिया को रेडी करने लग जाते हैं। जब वो रेडी होकर बाहर आती है तो चैन तो उसे देखते ही रह जाता है। जिसके बाद वो जिया को अपनी ग्रैंडमा का नेकलेस देता है। जिया कहती है कि ये तो बहुत एक्सपेंसिव है ना। चैन कहता है कि तो क्या हुआ, तुम मेरी वाइफ हो और सभी को ये बात पता चलनी चाहिए ना। बाद में जिया पार्टी में जाती है। डैन जिया को देख के खुश हो जाता है, लेकिन उसकी मॉम कहती है कि तुम यहाँ पर क्यों आई हो, निकल जाओ यहाँ से, तुम्हारी वजह से मेरे बेटे का एक्सीडेंट हुआ था, भूल गई तुम क्या। वो बॉडीगार्ड को भी बुला लेती है। तभी डैन जिया की हेल्प करने जाता है, लेकिन वो गिर जाता है। ये देख के डैन की मॉम को तो और भी ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। वो कहती है कि डैन जैसे तैसे तो ठीक हो रहा है, इसीलिए तुम्हें उससे दूर ही रहना चाहिए। जिया कहती है कि डैन ने ही मुझे इन्वाइट किया था, वरना मैं यहाँ कभी नहीं आती। मॉम कहने लगती है कि वो तो मुझे पता ही है, अब डैन ठीक हो गया है, इसीलिए तुम उसको पटा रही हो, तुमने ऐसे पहले भी किया था। तभी यहाँ पर चैन की आंटी आ जाती है। वो जिया को देख के कहने लगती है कि लगता है कि तुम्हारे बहुत सारे बॉयफ्रेंड हैं, वरना तुम्हें यहाँ पर कौन ही बुलाता, और लगता है कि ये ड्रेस भी तुमने रेंट से ली है और ये नेकलेस भी। जिया कहती है कि ये नेकलेस फेक नहीं है। आंटी कहती है कि ये नेकलेस मेरी फैमिली का है, जो इतना ज़्यादा एक्सपेंसिव है कि इस लाइफ में तो तुम उसे देख भी नहीं पाओगे। आंटी को पता था कि उसकी मदर इन लॉ कभी भी किसी को नेकलेस नहीं देगी। जो ये सुन के डैन की मॉम कहती है कि ऐसे ही तुम मेरे बेटे को दिखाना चाहती हो कि तुम रिच हो गई हो। जिया कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है और वो जाने लगती है। तभी डैन की मॉम वो नेकलेस ले लेती है। आंटी जब नेकलेस देखती है तो उसको तो पता चल जाता है कि ये नेकलेस रियल है। वो कहती है कि तुम्हें ये कहाँ से मिला। जिया कहती है कि जिसका है उसी ने दिया है। लेकिन आंटी को तो लग रहा था कि जिया ने नेकलेस चुरा लिया है। तो जिया कहती है कि अभी तो दिख रहा है कि आपने मेरा नेकलेस चुरा लिया है, इसलिए अब मुझे पुलिस को बुलाना होगा। मैं भी देखती हूँ कि आपको कौन बचाता है। डैन की मॉम कहती है कि ये मेरा घर है, यहाँ पर मेरी ही चलेगी। तभी यहाँ पर ग्रैंडमा और चैन आ जाते हैं। ग्रैंडमा कहती है कि ये मेरी डॉटर इन लॉ है, कौन इसे परेशान कर रहा है। आंटी कहने लगती है कि ये आपकी बहू कैसे हो सकती है। मैं कहती है कि तुम्हें क्या लगता है कि मैं झूठ बोल रही हूँ, और वो आंटी के पास से नेकलेस भी ले लेती है। ये जानकर आंटी कहने लगती है कि लेकिन ये हमारी फैमिली की कैसे हो सकती है, इसकी तो एक बच्ची भी है ना। मैं कहती है कि तो क्या हुआ, तुम तो एक मिस्ट्रेस हो, फिर भी हमने रखा हुआ है ना तुम्हें। चैन कहने लगता है कि ग्रैंडमा आप क्यों इनके मुंह लग रही है, मुझे इनसे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आंटी कहने लगती है कि वैसे ये नेकलेस तो मुझे मिलना चाहिए ना, आपने इसको कैसे दे दिया। आंटी को तो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। चैन कहता है कि ये मेरी वाइफ है और ये इसी को मिलेगा, इसलिए आप चुप ही रही है। जिया कहती है कि रूही मेरी बेटी है, उसे किसी को कोई भी परेशानी नहीं होनी चाहिए, वैसे भी वो टेस्ट ट्यूब बेबी है, आपके कहने पर ही मैंने वो ट्रीटमेंट करवाया था, लेकिन आपने मेरे बेबी को एक्सेप्ट नहीं किया। डैन की मॉम कहने लगती है कि लेकिन वो मेरे बेटे की बेटी नहीं है। जो सुन के चैन को याद आता है कि लीजा ने भी उसी हॉस्पिटल में टेस्ट ट्यूब ट्रीटमेंट करवाया था।
और डेट भी एक ही थी, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि रूही मेरी बेटी हो। और वो डैन की मोम से कहने लगता है कि लगता है कि आप बैंकरप्ट होना चाहती हो। जिया कहती है कि जाने दो अभी इन्हें। जो सुन के चैन कहता है कि मेरी वाइफ के कहने पर मैं जाने दे रहा हूँ, वरना तुम जैसों को तो मैं छोड़ता नहीं हूँ। बाद में घर आकर जिया वो नेकलेस देख रही थी। वो कहती है कि ये इतना एक्सपेंसिव है, मैं कैसे संभाल पाऊंगी। चैन कहता है कि मेरी वाइफ हो तो अब ये गिफ्ट तो मिलते रहेंगे। जिया कहती कि क्या कहा तुमने वाइफ, तुमने मुझे रिंग तो दी ही नहीं। जो सुन के चैन कहता है कि दूंगा ना मैं तुम्हें रिंग। और फिर वो रात को जिया के पास जा रहा था उसकी रिंग का साइज़ लेने के लिए, लेकिन जिया तो डर जाती है। रूही कहने लगती है कि डैड आप भी इस रूम में ही सो जाइए ना, मेरी फ्रेंड के मॉम डैड तो साथ में ही सोते हैं। जो सुन के चैन तो खुश हो जाता है। मॉर्निंग में जिया और चैन हग करके सो रहे थे, लेकिन रूही नीचे सो रही थी। वो चिल्ला के कहती कि मैं फ्लोर पर क्यों सो रही हूँ। जो देख के चैन तो वहाँ से भाग जाता है, क्योंकि आज उन लोगों को ग्रैंडमा से मिलने के लिए भी जाना था। जिया का तो डर लग रहा था क्योंकि उसकी एक बेटी जो थी। चैन कहता है कि रूही तो ग्रैंडमा को पसंद है ना, वो तुम्हें कुछ नहीं कहने वाले। जब वो लोग ग्रैंडमा से मिलने के लिए जाते हैं तो ग्रैंडमा तो रूही को देखकर खुश हो जाती है, इवन उसको गिफ्ट भी देने लग गई थी। जिया कहती है कि इतना एक्सपेंसिव गिफ्ट देना नहीं चाहिए इसे। ग्रैंडमा कहती है कि देखो मुझे मत रोको, रूही इतनी प्यारी है, गिफ्ट देना तो बनता ही है। चैन कहने लगता है कि रूही मेरे जैसी ही दिखती है ना। ग्रैंडमा हाँ कहती है तो वो तो पगला ही जाता है। ग्रैंडमा कहती है कि तुम अपने डैड की जैसी मत बन जाना। जिया देखती है कि रूही को सभी प्यार कर रहे हैं तो उसे बहुत अच्छा लगता है। चैन कहने लगता है कि देखा ना तुमने, रूही मेरी ही बेटी है। बाद में चैन रूही के डैड के बारे में पूछने लगता है। वो कहता है कि मेरी आंटी और लेजा भी उसी हॉस्पिटल में थी जहाँ पर तुमने टेस्ट ट्यूब बेबी ट्रीटमेंट करवाया था। जिया कहती है कि तुम क्या सोच रहे हो। चैन कहता है कि हो सकता है कि रूही मेरी बेटी हो। तभी यहाँ पर आंटी आ जाती हैं, जिनको देख के चैन कहने लगता है कि आप यहाँ से जा सकती हो। चैन जिया को भी कहता है कि आंटी से दूर रहना, वो दिखती तो इनोसेंट है लेकिन वो प्रॉपर्टी के लिए कुछ भी कर सकती है। जिया कहती है कि ठीक है। चैन तो जिया को किस करने वाला था। जिया कहती है कि यहाँ कुछ मत करो। जिसके बाद जिया जा रही होती है तभी आंटी जिया को रोक लेती है और कहती है कि मुझे माफ़ करना, पार्टी में मैंने कुछ ज़्यादा ही इंसल्ट कर दी थी ना तुम्हारी। आंटी को देख के ही लग रहा था कि वो मस्का लगा रही थी। वो कहने लगती है कि चैन अच्छा है, तभी तो उसने तुम्हारी बेटी को भी अपनी बेटी जैसा प्यार दिया है, वरना आजकल ऐसा कहाँ ही देखने को मिलता है। जिया कहती है कि वो तो है, फिर चलो ना चैन के पास मिलने के लिए। आंटी तो चैन से दूर ही रहती थी, इसीलिए कहती कि नहीं नहीं मैं तो बस ऐसे ही कह रही थी। जिया कहती है कि आप मेरी बेटी से दूर ही रहना, जो सुनकर आंटी को तो गुस्सा आ जाता है। तभी आंटी को पता चलता है कि चैन रूही और उसका डीएनए टेस्ट करवा रहा है। आंटी सोचती है कि नहीं मैं ऐसा नहीं होने दूंगी, रूही चैन की बेटी नहीं हो सकती। बाद में चैन बचपन की फ़ोटो देखता है। ग्रैंडमा कहती है कि रूही भी तो ऐसी ही दिखती है ना। तभी यहाँ पर आंटी आ जाती है और कहती है कि रूही चैन की बेटी नहीं है, क्योंकि जिया को तो पता ही नहीं है ना कि रूही का फादर कौन है। ग्रैंडमा कहती है कि चुप करो वरना मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। आंटी कहने लगती है कि क्या लगता है जिया को कि वो इस फैमिली की सारी प्रॉपर्टी ले सकती है। चैन कहता है कि मैंने डीएनए टेस्ट करवाने के लिए बोल दिया है।
जो सुन के ग्रैंडमा तो खुश हो जाती है। लेकिन तभी रिपोर्ट्स आ जाते हैं और आंटी कहने लगती है कि देख लो रुई चैन की बेटी नहीं है। चैन रिपोर्ट देखता है जो कि नेगेटिव थी और ये आंटी का ही प्लान था। चैन कहने लगता है कि नेगेटिव आया तो क्या हुआ, लेकिन रुई तो मेरी ही बेटी है। आंटी कहती है कि तुमने डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट नहीं देखी क्या, समझ नहीं आ रहा है तुम्हें, किसी और की बेटी को तुम इस घर में नहीं रख सकते हो। चैन कहता है कि आप भी अंकल की सेकेंड वाइफ हो, ऐसे तो आपको भी नहीं रहना चाहिए इस घर में। ग्रैंडमा भी आंटी पर गुस्सा करने लगती है, जो सुन के आंटी कहती है कि आपने रुई को भी गिफ्ट दिया लेकिन मुझे तो कभी कोई गिफ्ट नहीं दिया। लेकिन वो लोग तो आंटी को इग्नोर ही कर देते हैं। बाद में जिया डैन से मिलने के लिए जाती है। डैन कहता है कि रुई नहीं आई क्या तुम्हारे साथ, मुझे उससे मिलना था, माफ़ करना मेरी मॉम ने तुम्हारी ज़्यादा ही इंसल्ट कर दी थी पार्टी में। जिया के मॉम डैड के जाने के बाद जिया डैन के घर पर ही रहती थी, इसीलिए वो सभी को अच्छे से जानती थी। डैन कहने लगता है कि मुझे जानना है कि रुई का डैड कौन है, अगर पता चल जाएगा तो तुम उस चैन को छोड़ देना। जिया कहती है कि तुम मेरी पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर मत करो, वैसे भी चैन रुई को अपनी बेटी ही मानता है, इसीलिए मुझे रुई के रियल डैड के बारे में नहीं जानना है, मैं अपने हस्बैंड के साथ खुश हूँ। जिसके बाद जिया जा रही थी तभी कार उसे टक्कर मारने वाली थी, लेकिन यहाँ पर भी डैन उसे बचा लेता है। बाद में जिया डैन को हॉस्पिटल लाती है, जहाँ डैन की मॉम कहती है कि एक बार तो डैन कोमा में चला गया था, उसे दिल नहीं भरा तुम्हारा। डैन कहता है कि मॉम आप जिया को कुछ ना कहें। जिया डैन से कहती है कि कुछ चाहिए हो तो कॉल करना। तभी यहाँ पर चैन आ जाता है, जिसको देख के डैन को तो गुस्सा आ रहा था क्योंकि डैन जिया को लाइक करता था, वो भी बहुत टाइम पहले से है। चैन अपने असिस्टेंट को कहता है कि डैन के लिए पर्सनल डॉक्टर अरेंज करो। डैन कहता है कि मेरे पास जिया है। चैन कहता है कि वो मेरी वाइफ है, तुम्हारी नर्स नहीं। ये देखकर असिस्टेंट सोचता है कि मैं कहाँ फंस गया, वो तो चला ही जाता है, जिसके पीछे जिया भी चली जाती है। यहाँ पर डैन चैन से कहने लगता है कि जिया आज भी मुझसे प्यार करती है और वो मुझसे शादी भी करने वाली थी, इसीलिए तुम उसकी लाइफ से चले जाओ। चैन कहता है कि वो शादी करने वाली थी लेकिन की तो नहीं ना, वैसे भी अब वो मेरी वाइफ है, इसीलिए तुम जिया को भूल जाओ। डैन कहने लगता है लेकिन जिया रुई के डैड को तो नहीं छोड़ सकती और मैं ही रुई का रियल डैड हूँ। तभी यहाँ पर जिया आ जाती है। डैन के पास डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट थी। डैन कहता है कि मेरी मॉम से कुछ गलती हो गई थी, लेकिन रुई मेरी ही बेटी है। देखो तुम मुझे लाइक नहीं करती हो, लेकिन तुम्हें मेरे साथ रहना होगा क्योंकि मैं ही रुई का फादर हूँ। जिया कहती है कि कभी भी नहीं, मैं तो अपने हस्बैंड के साथ ही रहूंगी। डैन को लगी हुई थी, लेकिन यहाँ पर जिया को तो चैन की फिक्र हो रही थी। डॉक्टर आके कहता है कि डैन का ख्याल रखना होगा। जिया कहती है कि मैं हॉस्पिटल का बिल पे कर देती हूँ। डैन कहता है कि मुझे पैसे नहीं चाहिए, तुम चाहिए। जिया कहती है कि वो तो अब भूल जाओ क्योंकि अब मैं मैरिड हूँ। डैन कहता है कि लेकिन रुई मेरी रियल डॉटर है, तो बेटर होगा कि मुझसे शादी कर लो। जिया कहती है कि पाँच साल पहले ही मैंने तुम्हें भुला दिया था। डैन सोचता है कि लेकिन अब नहीं भुला पाओगी क्योंकि मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकता, तुम सिर्फ मेरी हो। बाद में जिया घर आती है जहाँ पर चैन अपसेट था क्योंकि रुई डैन की जो बेटी थी। चैन को लग रहा था कि जिया अब उसे छोड़ देगी। जिया चैन को किस कर लेती है और कहती है कि मैं तुम्हें लाइक करती हूँ, मैं तुम्हें डिवोर्स नहीं देने वाली, और तुमने तो रुई को बेटी जैसा ही प्यार किया है, ये बात मैं कैसे भूल सकती हूँ। जो सुन के चैन जिया को किस करने लगता है और दोनों साथ नाइट स्पेंड करते हैं। मॉर्निंग में रुई कहती है कि मॉम आप मेरे रूम में क्यों नहीं थी। चैन कहता है क्योंकि तुम्हारी मॉम मेरी वाइफ है ना, तो वो मेरे रूम में रहेगी।
जो सुनकर रूही कहती है कि क्या आप डैड को भी बेड टाइम स्टोरी सुनाते हो? जो सुनकर जिया को तो कल रात की याद आने लगती है। फिर वो रूही को कहती है कि चलो स्कूल चलते हैं। जिसके बाद जिया डैन से मिलने के लिए जाती है, जहाँ पर फिर से वो डीएनए टेस्ट के रिपोर्ट्स दिखाने लगता है। चैन कहता है कि अब जिया मेरी वाइफ है। जिया भी कहती है कि हाँ रूही तुम्हारी बेटी है तो तुम मुझसे मिल सकते हो, लेकिन मैं चैन को डिवोर्स नहीं दूंगी। डैन कहता है कि तो फिर ठीक है, मुझे रूही की कस्टडी लेनी होगी। मुझे लगा था कि रूही को तुमसे दूर नहीं करना चाहिए, लेकिन अब क्या ही कर सकते हैं। जिसके बाद चैन लॉयर से बात कर रहा था, पूछता है कि क्या डैन कस्टडी ले सकता है। इधर जिया को पता चलता है कि रूही स्कूल से निकल गई है। तभी जिया को डैन का कॉल आता है कि रूही मेरे पास है। यहाँ पर डैन आइसक्रीम में कुछ मिला कर लाया था। रूही कहती है कि आप कौन हो? डैन कहता है कि मैं तुम्हारा डैड हूँ। रूही कहती कि नहीं, मेरे डैड का नाम तो मिस्टर चैन है और वो मुझे बहुत पसंद है, आप नहीं। डैन कहता है कि लेकिन क्या करे, तुम्हारा डैड तो मैं ही हूँ। और वो रूही को आइसक्रीम खिलाने लगता है। जब यहाँ पर जिया आती है तब तक रूही सो चुकी थी। डैन कहता है कि आज रात रूही को मैं अपने घर पर लेकर जाना चाहता हूँ। जिया कहती है कि ठीक है। रात में जिया को पता चलता है कि रूही की तबीयत ठीक नहीं है। जिया कहती है कि मुझे डैन के घर पर जाना होगा। चैन कहता है कि जल्दी आ जाना, मुझे तुम पर भरोसा है। अब दो दिन बीत चुके थे लेकिन रूही की तबीयत ठीक ही नहीं हो रही थी। जिया भी चैन के साथ नहीं रह रही थी। तभी असिस्टेंट आके कहता है कि रूही ठीक है, उसको डैन ने मेडिसिन दी है। जो सुनकर चैन तुरंत ही डैन के पास पहुंच जाता है और कहता है कि मैं अपनी बेटी और वाइफ को लेने के लिए आया हूँ। डैन कहता है कि मैं उसका डैड हूँ और जिया मॉम, हमें तुम्हारी ज़रूरत नहीं है। चैन कहता है कि क्या सच में रूही तुम्हारी बायोलॉजिकल डॉटर है? क्योंकि जब से वो तुमसे मिली है बीमार हो गई है, वरना मेरे साथ तो वो बहुत टाइम से रह रही थी। तब तो मेरी बेटी को कुछ नहीं हुआ। चैन को एक और बार डीएनए टेस्ट करवाना था, वो भी अपने पर्सनल डॉक्टर से। जिया भी कहने लगती है कि तुमने रूही को ऐसा क्या खिलाया जो वो ठीक ही नहीं हो रही है। चैन कहता है कि जल्दी पता चल जाएगा, एक बार डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट आ जाने तो जो कि रियल होगी। डैन कहने लगता है कि तुम तो मुझे लाइक करती थी ना, इसलिए डाउट कैसे कर सकती हो, मैंने तुम्हारे लिए क्या कुछ नहीं किया, कॉलेज के लिए भी पैसे दिए। चैन कहता है कि वो तुम्हारे पैसे नहीं थे, बल्कि जिया के मॉम डैड के ही पैसे थे। तुमसे पैसा दिखा रहे थे जैसे तुम्हें जिया की फिक्र हो। यहाँ पर चैन के पास एविडेंस भी होते हैं। अब जिया भी डैन की किसी भी बात पर भरोसा नहीं कर रही होती है। डैन कहता है कि तो क्या हुआ, तुम इतने सालों से मेरे घर पर रही थी, तुम मेरे अलावा किसी और से शादी नहीं कर सकती हो, तुम्हारी वजह से मेरा कार एक्सीडेंट हुआ था, ये मत भूलो। जो सुनकर जिया तो डैन की पिटाई करने लग जाती है और कहती है कि मेरी कोई गलती नहीं थी क्योंकि उस दिन ड्राइविंग तुम ही कर रहे थे। तभी यहाँ पर डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट आ जाते हैं और पता चल जाता है कि डैन रूही का डैड नहीं है। तभी डॉक्टर कहता है कि हमने आपके साथ भी डीएनए टेस्ट करवाया था जो कि पॉजिटिव आया है। ये देख के वो दोनों ही बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं। चैन कहता है कि मुझे पता था कि रूही मेरी ही बेटी है क्योंकि मैं उससे इतना प्यार जो करता था। जिया कहती है कि हाँ तुम एक बहुत अच्छे डैड हो, क्योंकि जब डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट फेक आई थी और तुम्हें पता नहीं था कि तुम रुई के डैड हो, तब भी तुम रुई से इतना ही प्यार करते थे। चैन और जिया रूम में आते हैं जहाँ पर रुई नहीं थी, उसके साथ डैन भी नहीं था। इसके बाद चैन डैन के घर पर जाता है, यहाँ पर रुई कहीं नहीं मिल रही होती है तो डैन की मॉम कहने लगती है कि मेरा बेटा ऐसा कुछ नहीं कर सकता है। तभी यहाँ पर डैन आ जाता है। मॉम कहती है कि तुमने कुछ किया है क्या, तो बता दो, ये मिस्टर चैन है। डैन कहता है कि मैं किसी चैन से नहीं डरता हूँ, ये क्या ही कर लेगा। जिया कहती है कि मेरी बेटी कहाँ पर है। डैन कहता है कि मुझसे शादी कर लो, हम अब रोड चलते हैं, वहाँ पर तुम्हें रूबी मिल जाएगी। डैन कहता है कि अब तो मुझे पता भी चल गया है कि वो मेरी बेटी है, मैं उसे कहीं भी नहीं जाने दूंगा। घर आने के बाद जिया आंटी से पूछती है जिसे कि सब कुछ पता था और वो डर के मारे बता देती हैं। जिसके बाद जिया और चैन को रुई मिल जाती है और डैन और उसकी मॉम को जेल हो गई थी किडनैपिंग के चक्कर में। अब चैन जिया और रुई के साथ काफ़ी ज़्यादा खुश था और आज रुई का बर्थडे था और चैन उसके लिए केक भी लाया था। रुई कहती है कि आप दोनों को शादी कर लेनी चाहिए, वो भी ग्रैंड वेडिंग, और यही उसकी बर्थडे विश थी। जिया कहती है कि इसकी क्या ज़रूरत है, तभी ग्रैंड माँ के कहती है कि ज़रूरत कैसे नहीं है, मेरी भी यही विश है। यहाँ पर चैन भी जिया को प्रपोज कर देता है और जिया भी मान जाती है। सभी साथ में बहुत खुश थे और यहीं पर ड्रामा की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.